दुर्ग के जलगृह में पानी टंकी से जुड़े वाल्व में खराबी आने के कारण व्यर्थ ही बह गया लाखों लीटर पानी। वहीं कर्मचारियों ने एक घंटे की मशक्कत के बाद वाल्व में सुधार कर रोका पानी।
दुर्ग में नया बस स्टैंड के सामने स्थित जलगृह में पानी सप्लाई के लिए लगे वाल्व में रविवार की सुबह खराबी आ जाने के कारण लाखों लीटर पानी व्यर्थ ही बह गया। पानी इतना था कि लगातार इसकी धार मुख्य मार्ग से होते बस स्टैंड तक पहुंचती रही। वहीं कुछ लोगों ने इस बहते पानी में अपने वाहनों को धोना तक शुरू कर दिया था। पानी इतना बहा कि आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पूरा जल परिसर पानी पानी नजर आ रहा था। वहीं इस मामले में दुर्ग नगर निगम के कर्मचारियों ने गंभीरता दिखाते हुए वाल्व में लगे नोजल को बदलकर नया लगाया। घंटे भर की मशक्कत के बाद जलगृह परिसर में लगे वाल्व से पानी निकलना बंद हुआ। ग्रैंड एशियन न्यूज़ के लिए दुर्ग से NASEEM FARUKI की रिपोर्ट।